Hello everyone, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ एब्रीविएशंस के बारे में। हमने आखिर कभी ना कभी दवाओं के रैपर के ऊपर कुछ एब्रीविएशंस लिखे हुए देखे होते हैं। जैसे कहीं-कहीं पर हमने BP लिखा हुआ देखा होता है, कहीं-कहीं पर हमने USP लिखा होता है और कहीं-कहीं पर IP भी लिखा होता है। आखिर दवाओं के ऊपर ये एब्रीविएशंस क्यों लिखे जाते हैं, क्या होता है इन एब्रीविएशंस का मतलब, जानते हैं डिटेल में। सबसे पहले हम बात करते हैं IP। IP का मतलब होता है Indian Pharmacopoeia, BP का मतलब होता है British Pharmacopoeia, USP का मतलब होता है यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia. जो ये Pharmacopoeia होता है ये एक बड़ी सी स्टैंडर्ड बुक होती है जिसमें मेडिसिन की सारी जानकारी इसी के बुक के अंदर स्टोरेज की जाती है। इस मेडिसिन को कैसे बनाया जाता है, क्या उसके टेस्ट प्रोसीजर होते हैं, क्या इसकी क्वालिटी लिमिट होते हैं, क्या इसकी प्योरिटी इम्प्योरिटी होती है, क्या इस की स्टोरेज कंडीशन होती है, क्या इसके यूजेज होते हैं और क्या इस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट होते हैं, सारी जानकारी इसी बुक के अंदर स्टोरेज होती है। जो भी दवाइयाँ बनाई जाती हैं, जिन भी दवाइयों के ऊपर IP लिखा होता है तो समझ लीजिए वो Indian Pharmacopoeia के अकॉर्डिंग बनाई जाती हैं। Indian Pharmacopoeia मतलब कोपिया का मतलब ही है कि एक बहुत ही मोटा सा ग्रंथ टाइप का होता है जिसमें चार से पाँच हज़ार पेज होते हैं और इसी पेजों के अंदर इन सारी मेडिसिन की जानकारी अवेलेबल होती है। जो भी ये मेडिसिन बनाई जाती हैं, जैसे न्यू फोर्स दो सौ, यानी ये इसका जो साल्ट है ये फ्लूकोनाजोल टैबलेट IP, यानी ये IP के अकॉर्डिंग बनी, यानी ये Indian Pharmacopoeia के अकॉर्डिंग बनाई गई है। जो इस बी टैबलेट के टेस्ट प्रोसीजर हैं, क्या इस टैबलेट के यूजेस हैं, साइड इफ़ेक्ट हैं, क्या इसकी स्टोरेज कंडीशन है, सब कुछ इस बुक के अंदर इस पहले से ही मौजूद होती है जानकारी। उसी को देखते हुए हम इस टैबलेट को बनाते हैं।